किसी को कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकता है।
मैम मैम ऑफलाइन क्लास तो स्टार्ट हो गई है, लेकिन जो बच्चे स्कूल नहीं आ पा रहे हैं उनकी पढ़ाई कैसे होगी? राहुल के पापा ने तो साफ मना कर दिया स्कूल आने से।
अरे तुम उसकी टेंशन मत लो, वो अभी भी teachmint ऐप के द्वारा हमारे साथ लाइव है। शहर शहर गांव गांव अब टीचर्स ले रहे हाइब्रिड क्लास teachmint के यूनिक फीचर्स के साथ।
जय हिंद दोस्तों, मैं नितेश कुमार झुंझुनू से आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईसीएआर भारतीय कृषि अनुसंधान टेक्नीशियन की रिटन एग्जाम की कट ऑफ के ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं कि कट ऑफ कितनी जा सकती है रिटन एग्जाम की। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं एग्ज़ाम चल रही है और उम्मीद करता हूँ आपका पेपर अच्छा गया होगा। जैसा कि आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, पेपर बहुत हार्ड आ रहा है, क्योंकि जिन्होंने एग्ज़ाम दिए उनको पता है पेपर बहुत हार्ड आ रहा है और पेपर का लेवल मॉडरेट टू हार्ड आ रहा है फ्रेंड्स, यानी स्टूडेंट्स मैक्सिमम 80 अटेम्प्ट कर पा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे पेपर का लेवल कठिन होने के कारण, हार्ड होने के कारण कट ऑफ कम जाने वाली है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पे कैटेगरी वाइज, प्रत्येक कैटेगरी वाइज यहाँ पे एनालिसिस करने वाले हैं कि कट ऑफ कितनी जा सकती है। अगर आपका स्कोर उसके बीच में है तो आपको नेक्स्ट फेज की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे बात करें Normalisation की, तो Normalisation में इतना खास फ़र्क नहीं पड़ने वाला है फ्रेंड्स यहाँ पे, क्योंकि पेपर सभी का हार्ड आ रहा है। कोई एक दो ही शिफ्ट होगी मुश्किल से जिसका पेपर मॉडरेट आया हो, लेकिन सबका हार्ड आ रहा है। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपकी कट ऑफ थोड़ी सी हाई जा सकती है, जिसका एक रीज़न मैं बताने वाला हूँ, क्योंकि इसमें पदों की संख्या कम है फ्रेंड्स। पदों की संख्या कम होने के कारण इसकी कट ऑफ हाई जा सकती है और इस टाइम कोई भी ऐसी एग्ज़ाम नहीं चल रही है जिसमें स्टूडेंट्स फोकस कर रहे हो दूसरे एग्ज़ाम, लेकिन सभी का फोकस इसी पर था, तो इसकी कट ऑफ हाई जाने वाली है। अभी हम सबसे पहले बात करने वाले हैं यूआर कैटेगरी की, जनरल कैटेगरी की। अगर यूआर कैटेगरी की बात करें तो इसमें स्कोर, आपका स्कोर चौहत्तर से अठहत्तर के बीच में है तो आप सेफ जोन में, आपका रिटर्न क्लियर हो जाएगा। अगली कैटेगरी फ्रेंड्स यहाँ पे ओबीसी। तो ओबीसी के स्कोर की बात करें फ्रेंड्स यहाँ पे, अगर आपका स्कोर बहत्तर से पचहत्तर के बीच में है तो आप सेफ जोन में, आपका रिटर्न क्लियर होने के 95% चांसेस हैं।
अब बात करते हैं ई डब्ल्यू एस की। तो ई डब्ल्यू एस की और ओ बी सी में ज़्यादा अंतर नहीं होता। ई डब्ल्यू एस की ओ बी सी से दो नंबर कम रहने वाली, यानी सत्तर से यहाँ पे तिहत्तर के बीच में ई डब्ल्यू एस की रहने वाली है। ओके फ्रेंड्स, ये रिव्यू हम स्टूडेंट से मिले इन्फॉर्मेशन के आधार पर बता रहे हैं, जी स्टूडेंट्स ने जो बताया उसी के ऊपर हम एनालिसिस कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक दो नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन इनका अगर आपका स्कोर इनके बीच बन रहा है तो आपको नेक्स्ट फेज की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। अगली कैटेगरी फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी एससी। तो एससी की बात करें फ्रेंड्स, यहाँ पे एससी कैटेगरी के लिए 68 से 71 के बीच में रहने वाली है एससी कैटेगरी। और हमारी लास्ट कैटेगरी है एसटी। तो एसटी की पैंसठ से यहाँ पे अड़सठ के बीच में रहने के चांसेस हैं पूरे पूरे। अगर आपका स्कोर इनके बीच है तो आपको खुश होना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay home stay safe. Comment section में ज़रूर बताना कि आपका स्कोर कितना बन रहा है और आपकी कैटेगरी कौन सी है। Okay friends, stay home stay safe, जय हिंद।